How much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles.
Hello friends, मैं अंजलि चौहान आप सब लोगों का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel Ridvika's MoM पर। तो आज मैं आप लोगों के बीच में ये शेयर करने वाली हूँ कि मैं अपने बेबी की मसाज कैसे करती हूँ, क्या पैटर्न होता है मेरी मसाज का, उस पैटर्न से बेबी की मसाज से कैसे उसको रिलैक्स फील होता है, कैसे सर्कुलेशन उसका ब्लड का अच्छा हो जाता है और कैसे उसके जो पेट में गैस बनती है उससे रिलीफ मिलता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हम बेबी की हेड टू टो मसाज करेंगे। तो सबसे पहले हम हेड पर आते हैं, फेस पर आते हैं। फेस पर हम पहले चिक पे हम अच्छे से मसाज करेंगे, फिर अपर लिप पर इस तरीके से, फिर हम लोअर लिप पर। और बेबी की जो बर्थ के टाइम पे नोज़ थोड़ी दबी होती है उसको उठाने के लिए भी हम थोड़ा सा नोज़ की तरफ भी करेंगे मसाज, जिससे थोड़ा बेबी की नोज़ उठ जाए। उसकी आइज़ पर इस तरीके से हम फेस को पूरा कवर कर लेंगे। फिर हम आते हैं बेबी के टमी पर, बेबी के स्टमक पर। देखिए इस मोशन में हमें बेबी के स्टमक पर मसाज करनी है। इस मोशन में अगर हम मसाज करते हैं तो बेबी की जो गैस प्रॉब्लम होती है ना, सारी की सारी ख़त्म हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है काफ़ी हद तक। इस तरीके से हम सर्कुलर मोशन में बेबी को मसाज देंगे, जिससे कि बेबी की जितनी भी डाइजेशन प्रॉब्लम होती है वो सब ख़त्म हो जाएंगी बेबी की। तो इस तरीके से हमने बेबी के पेट को कंप्लीट कर लिया है। फिर इसके बाद हम आते हैं बेबी के हैंड पर, और हैंड के साथ साथ ही हम बेबी के बैक को भी कवर कर लेंगे, क्योंकि जो ज़्यादा छोटा बेबी होता है वो पूरा टर्न नहीं कर पाता है। तो हम साइड से ही बेबी के बैक को भी कवर कर लेंगे। बेबी को बैक, बेबी की जो बैक होती है उसको भी कवर करना काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि उसकी जो स्पाइनल बोन होती है वो काफ़ी रिलैक्स फील करती है, बैक बोन जो होती है। इसी तरीके से हम दूसरी तरफ भी बेबी को अच्छे से मसाज दे देंगे उसके हैंड पर और बैक पर। इस ऐसे करने से बेबी को काफ़ी रिलैक्स फील होता है, काफ़ी अच्छा फील करते हैं बेबी। साथ साथ आप बेबी से बात भी करते रहो मसाज के टाइम पे, तो बेबी को काफ़ी अच्छा फील होता है। और जो बेबी और मदर आपस में काफ़ी कनेक्टेड फील करते हैं, काफ़ी अच्छा बॉन्ड बन जाता है मसाज के टाइम पर, क्योंकि बेबी मदर का स्पर्श काफ़ी अच्छे से पहचानता है। तो ये बेबी के डेवलपमेंट के लिए काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छी ग्रोथ होती है बेबी की मसाज से। रेगुलर मसाज करने से काफ़ी अच्छा फील करता है बेबी। ये इस तरीके से देखिए, फिंगर टिप से, थंब से आपको रोटेट करना है।
देखिए, अब हम बेबी की लेग मसाज करेंगे, क्योंकि बेबी की लेग काफ़ी वीक होती हैं, ले इसको स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हमें ये मसाज काफ़ी अच्छे से करनी चाहिए। रोज़ अच्छे से बेबी की मसाज करनी चाहिए। ये स्ट्रोक्स देते हैं सर्कुलर मोशन में, इस तरीके से। ये देखिए, ये सर्कुलर मोशन में थंब की हेल्प से हमें ये स्ट्रोक्स देने हैं बेबी को। इससे काफ़ी बेबी की बोन स्ट्रॉन्ग हो जाती हैं। साथ में ये एक्सरसाइज भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है बेबी की स्ट्रेंथ को, लेग की स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए। काफ़ी अच्छा रिलैक्स फील करता है इससे बेबी। जो ये बेबी के बीच में थोड़ा वेवी वेवी होता है, थोड़ा सा गैप होता है बेबी के बीच में पैरों के, थोड़ा सा बेबी के पैर वेवी होते हैं, कर्वी होते हैं, वो भी सही हो जाते हैं, थोड़ा सा स्ट्रेटनेस आ जाती है बेबी की इस एक्सरसाइज से। फिर इसके हैंड्स को हम अच्छे से एक्सरसाइज करेंगे इसके हैंड्स की। इससे बेबी को काफ़ी स्ट्रेच फील होता है, काफ़ी रिलैक्स फील होता है बेबी को इस एक्सरसाइज से। देखिए, फिर ये लेग और हैंड को इस तरीके से करेंगे, इससे बेबी की बॉडी काफ़ी खुल जाएगी और काफ़ी मूवमेंट स्मूथ हो जाएगी बेबी की। देखिए इस तरीके से। अच्छा, बेबी की जो एक्सरसाइज होती है इससे बेबी का स्लीपिंग पैटर्न में भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट होती है, काफ़ी हेल्पफुल होती है बेबी के स्लीपिंग पैटर्न में। देखिए इस तरीके से ऐसे भी मसाज कर सकते हैं आप। इससे बेबी की फ़िज़िकल डेवलपमेंट काफ़ी अच्छा होता है। अगर आप बात भी करते हैं साथ में बेबी से मसाज करते हुए तो उसका मेंटली डेवलपमेंट भी काफ़ी अच्छा होता है। तो अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you.